नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ऑल Technical Solution में। तो दोस्तों, आप अगर IRCTC इस ऐप के ज़रिए अगर आप रेल के टिकट बुक करना चाहते हैं तो आप ये किस तरह से कर सकते हैं, ये सब चीज़ें हम आज की वीडियो में आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। तो दोस्तों, ये सब सीखने से पहले आपको यहाँ पे प्ले स्टोर पे जाके इस ऐप को यहाँ पे डाउनलोड करना होगा। तो इसके लिए मैं आपको यहाँ पे प्ले स्टोर पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे जाने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पे IRCTC type करके लेना है और इस ऐप को आपको अपने मोबाइल में डाउनलोड करके इसे इंस्टॉल करके लेना है। तो दोस्तों, इसे इंस्टॉल करने के बाद मैं इस ऐप को यहाँ पे ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि आपको यहाँ पे रेल के टिकट्स किस तरह से बुक करने। तो दोस्तों, इसे ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक विंडो आ जाएगा, तो आप यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का एक पेज आएगा। तो दोस्तों, आप अगर इस ऐप पे नहीं है तो आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन करके लेना होगा। तो दोस्तों, रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको जो नीचे का जो रो दिख रहा है वहाँ पे आपको दो नंबर पे माय अकाउंट्स का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको यहाँ पे माय अकाउंट्स पे क्लिक करके लेना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक विंडो यहाँ पे आने वाला है। तो यहाँ पे आपको रजिस्टर यूजर ऐसा एक ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो आपको वहाँ पे जाके रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो दोस्तों, इस रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस के ऊपर मैंने एक डिटेल में पूरा वीडियो बनाया है, तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो आप वहाँ पे जाके पूरा जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप डिटेल में देख सकते हैं। तो दोस्तों, आप वहाँ से रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। तो दोस्तों, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका एक यूज़र नेम आपको यहाँ पे मिलने वाला है और एक आप पिन यहाँ पे जनरेट करते हो। तो दोस्तों, इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, जो पिन आपने यहाँ पे जनरेट किया है वो पिन आपको यहाँ पे डाल के लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। तो दोस्तों, मेरा यूज़र नेम यहाँ पे आ गया है, तो मैं इसका पिन यहाँ पे डाल के लेता हूँ और उसके बाद एक कैप्चा कोड है उसे मैं यहाँ पे डाल के यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पे ये वेरिफिकेशन कर रहा है, तो एक ओटीपी यहाँ पे आ गया, तो मैं इस ओटीपी को यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ और यहाँ पे वेरीफाई कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों, इस तरह का एक पेज हमारे सामने यहाँ पे आने वाला है। तो हम यहाँ पे ट्रेन, फ्लाइट, बस, होटल, ये बहुत सारी चीज़ों का बुकिंग हम ऑनलाइन तरीके से यहाँ से कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्रेन का बुकिंग हम किस तरह से कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले जो ट्रेन का ऑप्शन है मैं वहाँ पे क्लिक करके लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों, यहाँ पे बुक टिकट का सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है वहाँ पे मैं क्लिक करके लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने इस तरह का एक पेज यहाँ पे आने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे हमें सबसे पहले फ्रॉम और टू ऐसे दो ऑप्शंस यहाँ पे सबसे ऊपर दिखाई दे रहे हैं। तो दोस्तों फ्रॉम मतलब हम जहाँ से जाने वाले, मतलब हमारा जो डिपार्चर है वो स्टेशन हमें यहाँ पे डालना है, और टू मतलब हम जहाँ पे जाना चाहते हैं, मतलब हमारा जो डेस्टिनेशन है वो स्टेशन हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप समझ लीजिए कि हम यहाँ पे पुणे में रहते हैं और हमें यहाँ पे मुंबई पे जाना है। तो दोस्तों हमें यहाँ पे फ्रॉम में यहाँ पे पुणे डालना है, क्योंकि हम यहाँ पे पुणे से निकल रहे हैं, तो हम यहाँ पे फ्रॉम पे सिलेक्ट कर लेते और यहाँ पे हम पुणे सर्च कर लेते और हम यहाँ पे पुणे जंक्शन सिलेक्ट कर लेते। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे जाना है मुंबई में, तो हम टू की जगह पे यहाँ पे क्लिक कर लेते और यहाँ पे हम मुंबई डाल के लेते हैं। तो मैं यहाँ पे मुंबई टाइप करके लेता हूँ और यहाँ पे मुंबई सेंट्रल, इसे मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों हमें दो नंबर पे क्लास ऐसा एक ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, तो हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्लासेस में जाने के बाद आपको यहाँ पे कौन सा क्लास चाहिए, मतलब एसी फर्स्ट क्लास चाहिए या एसी टू या एसी टी, इस तरह से बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिल रहे हैं। जैसे कि आपको नीचे इकोनॉमी या sleeper, first class, second sitting, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिल रहे हैं। तो आप जिस भी क्लास से जाना चाहते हैं उस क्लास को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो फिलहाल तो मैं यहाँ पे ऑल क्लासेस रख देता हूँ। उसके बाद दोस्तों जो कोटा का ऑप्शन है आप वहाँ पे क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने जनरल रखा है पहले से, लेकिन आप अगर लेडीज़ हो, आप, आपको स्पेशल अगर लेडीज़ कंपार्टमेंट यहाँ पे चाहिए तो आप यहाँ पे लेडीज़ सिलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों आप जो भी चाहिए वो कोटा आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों डिपार्चर डेट का ऑप्शन हमारे सामने यहाँ पे आने वाला है। तो दोस्तों डिपार्चर डेट मतलब आप किस तारीख को यहाँ पे जाना चाहते हो। तो दोस्तों यहाँ पे 18 जुलाई मतलब आज की तारीख यहाँ पे दिखा रहा है। तो आप अगर कल जाना चाहते हो तो आप यहाँ पे 19 जुलाई सिलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों मैं यहाँ पे 19 जुलाई यहाँ पे सिलेक्ट करके रखता हूँ। तो उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे नीचे सर्च ट्रेन्स का जो ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है वहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको पुणे और मुंबई में 19 जुलाई को जो भी ट्रेन यहाँ पे अवेलेबल है उन ट्रेन की लिस्ट हमारे सामने यहाँ पे आने वाली है। तो यहाँ पे दोस्तों हम एक ट्रेन यहाँ पे सिलेक्ट करके लेते हैं, जैसे कि ये चालुक्य एक्सप्रेस जिसका नंबर है इलेवन डबल जीरो सिक्स। तो दोस्तों ये ट्रेन पुणे से दो बज के दस मिनट को यहाँ पे निकलने वाली है और पाँच बज के तीस मिनट को ये दादर स्टेशन पे यहाँ पे पहुँचने वाली है। और ये पूरी जो जर्नी है वो यहाँ पे थ्री आवर्स और ट्वेंटी मिनट्स में यहाँ पे ख़त्म होने वाली है। मतलब दोस्तों यहाँ पे तीन घंटे और बीस मिनट तक आपको यहाँ पे ट्रैवल करना होगा। तो यहाँ पे नीचे आप क्लास सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे थ्री ए मतलब थर्ड एसी, तो हम इस क्लास को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। और इस पे डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें दिखा रहा है कि 19 तारीख को तो यहाँ पे कोई सीट अवेलेबल नहीं है, लेकिन 21 तारीख को ये अवेलेबल सीट यहाँ पे हमें दिखा रहा है। तो हम यहाँ पे 21 तारीख को सिलेक्ट करके लेते हैं। और आपको अगर 19 तारीख को ही चाहिए तो आप दूसरे ट्रेन पे यहाँ पे ट्राई करके देखिए, लेकिन इस ट्रेन में हमें 21 तारीख को एक सीट यहाँ पे दिखाई दे रही है तो हमने इसे यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। तो दोस्तों हम यहाँ पे टू ए पे भी ट्राई करके देखते हैं, तो यहाँ पे जाने के बाद भी हमें 19 को यहाँ पे वेटिंग यहाँ पे दिखाई दे रहे है, मतलब यहाँ पे सभी सीट्स अभी भी वेटिंग कंडीशन में है। तो यहाँ पे हमें 19 तारीख को कोई भी सीट मिलने के चांसेस नहीं है, तो हम यहाँ पे 21 को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे पैसेंजर डिटेल्स पे क्लिक करके लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें कंफर्मेशन के लिए पूछ रहा है, तो हमें यहाँ पे I agree पे क्लिक करना होगा और फिर से यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करना होगा। तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ओके करके लेना है। तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपकी ट्रेन यहाँ पे दिखाई दे रही है, आपका डिपार्चर और डेस्टिनेशन, ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। आप किस तारीख को जा रहे हैं वो तारीख भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिलेक्ट पैसेंजर का एक ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो आपको यहाँ पे पैसेंजर्स ऐड करने हैं। तो हम यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करके लेते हैं और यहाँ पे जो पैसेंजर हम ऐड करना चाहते हैं उसका हम नेम यहाँ पे डाल लेते, उसका एज हम यहाँ पे नीचे डालते, वो मेल है या फीमेल है ये हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते। नेशनलिटी में यहाँ पे इंडिया आएगा।
और उसके बाद बर्थ प्रेफरेंस में आपको यहाँ पे मतलब आप कहाँ पे बैठना चाहते हो तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि आप लोअर या अपर या साइड लोअर या साइड अपर, तो आप जिस जगह पे बैठना चाहते हो उस बर्थ को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों ये सब करने के बाद नीचे ऐड पैसेंजर का जो ऑप्शन है वहाँ पे मैं क्लिक करके लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पैसेंजर की जगह पे मेरा नाम यहाँ पे आ गया। तो अगर आपके साथ और एक आदमी है तो आप फिर से एक बार ऐड न्यू करके यहाँ पे आपने अभी अभी जिस तरह से जो डेटा फिलअप किया था उस तरह से आप यहाँ पे फिलअप कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे पैसेंजर मोबाइल नंबर में अपना मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पे नीचे आपको आपका ईमेल आईडी या आपके मोबाइल नंबर पर आपके टिकट को यहाँ पे भेजा जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे रिव्यू जर्नी डिटेल्स पे यहाँ पे क्लिक करके लेना है। तो दोस्तों ये आपका जो पूरा डिटेल्स है उसका एक रिव्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे पेमेंट करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे IRCTC की तरफ से एक मैसेज भी आ गया है, आपका जो बुकिंग है उसका आपको एक ओटीपी यहाँ पे आ गए, तो वो ओटीपी आप यहाँ पे डाल के लीजिए। तो यहाँ पे ये ओटीपी एंटर करने के बाद मैं यहाँ पे प्रोसीड टू पे पे क्लिक करके लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे यस पे क्लिक करके लेता हूँ। तो दोस्तों आपको यहाँ पे पेमेंट करने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे ऊपर जो मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन है वहाँ पे आपको क्लिक करके लेना है। तो आप यहाँ से अपने डेबिट कार्ड, आपके क्रेडिट कार्ड या आपका अगर यूपीआई है तो आप जिस भी मेथड से चाहे आप उस मेथड से यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। तो दोस्तों मैं यहाँ पे डेबिट कार्ड से आपको करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने सबसे ऊपर सिलेक्ट करके रखा है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे पे सेवन फोर्टी फाइव यहाँ पे क्लिक करके लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे डेबिट कार्ड को सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हमें अपना कार्ड नंबर डालना है और उसके बाद दोस्तों हमें हमारे कार्ड का जो वैलिडिटी है वो हमें यहाँ पे डाल के लेना है। और दोस्तों सीवीवी में हमें बैक साइड में जो थ्री डिजिट्स मिलते हैं वो डिजिट्स यहाँ पे डाल के लेने हैं। नेम ऑन कार्ड की जगह पे हमें अपना नेम यहाँ पे डाल के लेना है और पे नाउ पे क्लिक करके लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे सारे डिटेल्स डालने के बाद आप अगर पे नाउ करते हैं तो आपके अकाउंट से यहाँ पे पैसे यहाँ पे कट हो जाएंगे और आपका टिकट यहाँ पे बुक हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप IRCTC के इस्तेमाल करके आप यहाँ पे किसी भी रेल का टिकट घर बैठे बुकिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।